So what's up guys, welcome to my YouTube channel. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कैमरा के बारे में। Adobe After Effects के अंदर कैमरे का यूज़ हम लोग बहुत ज़्यादा करते हैं एंड कैमरे के अंदर जितने भी properties होती हैं जैसे कि one node camera, two node camera, focal length, हम इन सारे ऑप्शंस की बात करने वाले हैं। कैमरे को कैसे एनिमेट करते हैं, एवरीथिंग। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। सो वीडियो को शुरू करते हैं एंड जो भी फुटेज का मैं यूज़ कर रहा हूँ उन सभी का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं for practice purpose. So video को शुरू करते हैं। सो, अभी मैंने यहाँ पे दो इमेजेस को यहाँ पे इंपोर्ट कर रखा है। सबसे पहले हम लोग क्रिएट करेंगे एक न्यू कॉम्पोजिशन। सो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ एंड then आप लोग यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं और इसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ नाइनटीन ट्वेंटी बाय टेन एट्टी। अब यहाँ पे आप लोग ये समझो, कैमरा क्रिएट करने से पहले आपको यहाँ पे कोई भी इमेजेस को ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा कुछ इस टाइप से। सो, अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो यहाँ पे इमेजेस का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है सो that आपको चीज़ें अच्छे से आपको समझ में आए सिंपल वे में। और इसे मैंने यहाँ पे हल्का सा यहाँ पे कर दिया स्केल क्योंकि अभी ये इमेज बड़ी है कॉम्पोजिशन से साइज में। अब देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, राइट क्लिक कर रहा हूँ न्यू कैमरा। अदरवाइज आप लोग यहाँ पे जाएंगे layer new and then camera, ठीक है। सो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अभी आप लोग यहाँ पे इसे इग्नोर करो। सो मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ ओके के ऊपर। So now we can see अभी हमें यहाँ पे एक एरर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, camera and lights do not affect two D layer. इसका मतलब ये बता रहा है कि अगर आपको कैमरे को यूज़ करना है सो आपको किसी भी इमेज को थ्री डी में कन्वर्ट करना पड़ेगा सो that आप लोग यहाँ पे कैमरे का यूज़ कर सकते हैं। सो इसके लिए मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे इन इमेजेस को कर दिया थ्री डी में कन्वर्ट। अगर बाई चांस आपको यहाँ पे थ्री डी के ऑप्शंस देखने को नहीं मिलते हैं सो आप लोग यहाँ पे एक्सपेंड के ऊपर क्लिक कर सकते हैं इन ऑप्शंस के ऊपर, और अदरवाइज़ आप लोग यहाँ पे जाएं एंड then column, और आपको यहाँ पे सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। एंड अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ adobe का लेटेस्ट वर्जन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, ठीक है। मैं एक बार यहाँ पे इसे फिर कर रहा हूँ delete and then right click new camera and then hit okay. अब यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं कि ये कैमरा काम कैसे करता है। सो, इसके लिए मैंने यहाँ पे ओपन किया फोटोशॉप। अब देखो हमारे पास ना रियल लाइफ में एक कैमरा होता है, ठीक है, या हम लोग रियल लाइफ में जो भी कैमरा यूज़ करते हैं in the form of smartphone या in the form of D S L R, mirrorless camera, जो भी हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। सो रियल लाइफ में क्या होता है, हम इस कैमरे की हेल्प से हम लोग वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं, गॉट it. अब After Effects के अंदर क्या होता है, After Effects के अंदर हम रियल कैमरा तो यहाँ पे लेके नहीं जाएंगे, ठीक है। सो After Effects के अंदर इस कैमरे का एक वर्चुअल कैमरा होता है कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब इस कैमरे के अंदर ऑल ओवर सारी वो properties होती हैं जो एक रियल लाइफ कैमरे के अंदर होती हैं, या फिर बोल सकते हैं इस कैमरे के अंदर वो इम्पोर्टेंट फीचर्स होते हैं जो हमें चाहिए होते हैं, ठीक है। अब मैं वापस से यहाँ पे चले गया After Effects के अंदर, और जैसे ही मैंने यहाँ पे कैमरा क्रिएट किया या मैंने इन लेयर्स को यहाँ पे थ्री डी में कन्वर्ट किया, सो वी कैन सी हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं पता कैसे यूज़ करते हैं, इससे पहले वाली क्लास में मैंने ऑलरेडी इन ऑप्शंस को समझा दिया था, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे एक बेसिक इन्हें समझा देता हूँ। इन ऑप्शंस का यहाँ पे मतलब ये होता है, आप लोग अगर यहाँ पे किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करते हैं like left, and we can see that particular view area, ठीक है। अभी हम लेफ्ट में यहाँ पे आ गए हैं। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ टॉप के ऊपर, सो अब इसने यहाँ पे टॉप व्यू में इसे शिफ्ट कर दिया है। ऐसे मैं यहाँ पे इसे करता हूँ let suppose front view, so we can see the front view. अब अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ कस्टम व्यू वन, सो ये a kind of prospective view हमें देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हैं, ऑल्ट की हेल्प से आप लोग यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से चेंज कर सकते हैं। Alt plus left mouse button आपको प्रेस करना है माउस का, एंड देन आप ड्रैग कर सकते हैं। गॉट इट, ठीक है। सो हमें यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिलते हैं व्यू पोर्ट। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, इसे मैंने यहाँ पे कर दिया टू व्यू। अब यहाँ पे एक सिंगल कॉम्पोजिशन में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है view port. If I click on this, so ये स्क्रीन दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। और मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे इस वाले पार्ट को यहाँ पे कर दिया टॉप, ऑलरेडी यहाँ पे टॉप हो रखा है। अब देखो एक चीज़ ध्यान रखना, अगर मैं यहाँ पे इस कैमरे को चेंज करता हूँ और इससे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ इस वाले व्यू पोर्ट को एक्टिव कैमरा, अगर मैं यहाँ पे इस कैमरे को चेंज करता हूँ इसकी पोजीशन, आप यहाँ पे जाके भी चेंज कर सकते हैं ट्रांसफॉर्म में जाके कुछ इस टाइप से। सो वी कैन सी हमें यहाँ पे ये इमेज छोटी या बड़ी होते हुए दिख रही है। गॉट इट. बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है, इमेज अपनी जगह है, कैमरा मूव कर रहा है। क्योंकि कैमरा मूव कर रहा है अपनी जगह से, सो हमें अ काइंड ऑफ इल्यूजन देखने को मिल रहा है। इसीलिए आपने इस बात को कभी ना कभी कहीं सुना होगा, किसी भी चीज़ को पास से अगर देखो तो वो चीज़ बड़ी दिखती है, और किसी भी चीज़ को अगर आप दूर से देखो तो वो चीज़ आपको छोटी दिखती है। सेम फंडामेंटल यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। इमेज में हमने कोई भी चेंज नहीं करे, इमेज या फुटेज उस जगह स्टैटिक है, हम इस कैमरे को आगे पीछे मूव कर रहे हैं। जितना कैमरा इस इमेज से दूर जाएगा उतना ये इमेज हमें छोटी दिखेगी। दैट्स वाई हम लोग क्रिएट करते हैं पैरेलैक्स इफेक्ट। हम लोग इसे मैट पेंटिंग में यूज़ करते हैं कैमरे को, हम लोग इसे काफ़ी जगह यूज़ करते हैं। गॉट इट, वन व्यू, ठीक है। अब कैमरे के यहाँ पे कुछ properties के बारे में बात कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। और अभी मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ एक्टिव कैमरा के ऊपर क्लिक। अब देखो, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इस ऑर्बिट अराउंड कर्सर के ऊपर और मैं कैमरे को क्लिक करता हूँ, सो वी कैन सी हम लोग यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से रोटेट कर सकते हैं। जिस भी पॉइंट में आप क्लिक करोगे वहाँ पे आपको एक ओरिजिन पॉइंट देखने को मिलेगा। गॉट इट। ऐसे आप अगर यहाँ पे क्लिक करते हैं पैन अंडर कर्सर टूल के ऊपर, सो आप लोग यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से you know move कर सकते हैं कैमरे को। गॉट इट। और अगर आप यहाँ पे इसे क्लिक करते हैं सो आप इसकी पोजीशन को कुछ इस टाइप से चेंज कर सकते हैं। सिंपल है। सो अब समझ लेते हैं यहाँ पे कैमरे की properties. सो कैमरे की properties को एक्सेस करने के लिए आप करो यहाँ पे डबल क्लिक इस कैमरे के ऊपर। So we can see the camera properties. सबसे पहले हमें यहाँ पे ऑप्शन मिलता है one node and two node camera. So अभी मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ वन नोड के ऊपर एंड हिट ओके, और इसे मैंने यहाँ पे कर दिया custom view one. Now we can see जैसे ही मैंने यहाँ पे इसे कन्वर्ट किया वन नोड के ऊपर, सो अब हमारे पास यहाँ पे सिर्फ एक ऑप्शन है इस कैमरे को मूव करने का। इट मीन्स हम लोग यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इसको इस पोजीशन से यहाँ पे एनिमेट कर सकते हैं, ठीक है, और रोटेट करेंगे। सो कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इसके पास एक एक्सिस पॉइंट है कैमरे का, ये वाला, दिस वन। हम लोग सिर्फ और सिर्फ कैमरे को यहाँ से मूव कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। गॉट इट। अब मैं वापस यहाँ पे कर रहा हूँ double click and then two node camera. अब क्या होगा, जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो हमारे पास यहाँ पे एक एक्स्ट्रा हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन आ गया है which is point of interest. इससे क्या होता है, हम लोग यहाँ पे इस कैमरे का व्यू चेंज कर सकते हैं। बस इतना ही डिफरेंस है वन नोड कैमरा में एंड टू नोड कैमरा में। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि हम कौन सा वाला यूज़ करें। सो आप लोग यूज़ कर सकते हैं टू नोड कैमरा बिकॉज आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है। गॉट इट। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है नेम। आप लोग यहाँ पे कुछ भी नाम टाइप कर सकते हैं, लाइक जो भी आपको नेम रखना है, like scene one. Got it. अब यहाँ पे आपको मिलता है प्रीसेट, ठीक है। आप इन मल्टीपल प्रीसेट में अगर चेंज करते हो सो वी कैन सी यहाँ पे इसकी focal length भी चेंज हो रही है। जैसे मान लो अगर मैंने यहाँ पे इसे किया 80, सो यहाँ पे focal length 80 हो गई। बाकी फीचर्स भी चेंज हो रहे हैं, इनको समझेंगे अभी। अब सबसे पहले आप ये समझो कि किसी कैमरे के अंदर focal length होती क्या है। इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली एक वीडियो यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ। सो आप यहाँ पे देखो, इस कैमरे के अंदर अभी यहाँ पे लेंस नहीं है, सिर्फ कैमरे की बॉडी है। सो इस कैमरे के अंदर ना यहाँ पे आपको एक पार्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा और इस पार्ट के अंदर होता है इमेज सेंसर। Got it. और यहाँ पे हमारे पास एक लेंस है। सो ये एक स्पेसिफिक लेंस है जो कैमरे के साथ आता है। अब आगे समझते हैं। अब इस वाली वीडियो के अंदर आप लोग देखो, कैमरे और लेंस को मैंने आपस में जोड़ दिया। अब यहाँ पे focal length को समझते हैं, यहाँ पे focal length क्या होती है। अब यहाँ पे focal length का मतलब ये होता है the distance between the lens of a camera and the image sensor.
ठीक है। मतलब यहाँ पे जो भी इस कैमरे का इमेज सेंसर है और ये लेंस है, इनका डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं focal length. अब अगर मैं यहाँ पे इस focal length को चेंज करता हूँ कुछ इस टाइप से, वी कैन सी यहाँ पे ये लेंस आगे पीछे शिफ्ट कर रहा है। अब इससे होता क्या है वो समझ लेते हैं। सो यहाँ पे मैंने एक वीडियो को और ओपन कर दिया है। इस वीडियो के अंदर आप लोग एक चीज़ देखो कि अभी सीन यहाँ पे कुछ इस टाइप से है, ठीक है। सो इस वाले फ्रेम के अंदर हमें इस सीन के अंदर बॉटल हमें यहाँ पे पूरी यहाँ पे देखने को मिल रही है और सीन में बहुत सारी एक्स्ट्रा चीज़ देखने को मिल रही है। And this is wide angle shot, मतलब हमें यहाँ पे ये चेयर भी देखने को मिल रही है, माउस भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे ये वाला एरिया देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसकी focal length कम है। लेकिन जैसे ही आप focal length को इंक्रीज़ करते हो, ठीक है, सो क्या होता है कि सीन में जो एरिया होता है वो कम कैप्चर होता है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जैसे ही मैंने focal length को इंक्रीज़ किया, सो वी कैन सी यहाँ पे सब्जेक्ट हमें सिर्फ इतना यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और जैसे ही मैं यहाँ पे focal length को कम करूँगा, सो क्या होगा, वाइड एंगल हमें देखने को मिलेगा। इट मीन्स जब भी हम लोग कोई शादी की फ़ोटो हम लोग क्लिक करते हैं, फैमिली फ़ोटो, उस टाइम पे हम लोग यूज़ करते हैं वाइड एंगल लेंसेज, ठीक है। अब इसे चेंज करने के लिए मैंने क्या किया, सिंपली यहाँ पे हम लोग इसे कुछ इस टाइप से चेंज कर सकते हैं। अब आप लोग यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करो, इस कैमरे के लेंस के ऊपर ना एक नंबर है 1650। अब ये 1650 जो होता है ये इस लेंस का डिस्टेंस होता है, मतलब ये 16 से नीचे नहीं जा पाएगा और 15 से ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। और focal length इसके ही ऊपर डिपेंड करती है, इस लेंस के ऊपर, ठीक है। सो अभी मैं यहाँ पे इसकी focal length चेंज कर रहा हूँ, इसे कुछ इस टाइप से रोटेट करके। अब आप लोग यहाँ पे समझो, मैं After Effects के अंदर जा रहा हूँ। अभी मैंने आपको एक नंबर दिखलाया था 16 एंड 50 का, इट मीन्स वो लेंस का नंबर था, focal length था। वैसे ही आपको After Effects के अंदर यहाँ पे मल्टीपल यहाँ पे focal length यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। अब जितना कम यहाँ पे ये होगा नंबर, एक मिनट मैं यहाँ पे काम करता हूँ और मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ, एक मिनट, एक्टिव कैमरा व्यू। अब एक चीज़ आप देखना, डबल क्लिक करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इसका यहाँ पे एरिया कर रहा हूँ 15। सो जितना यहाँ पे focal length कम होगा ना, उतना आपको सीन में ज़्यादा एरिया देखने को मिलेगा, उतना वाइड देखने को मिलेगा। और जितना मैं यहाँ पे इसका focal length इंक्रीज़ कर दूंगा, उतना सीन आपको बहुत जूम सीन देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ लेट सपोज, और यहाँ पे जाने के बाद डबल क्लिक करते हैं and then 200, so we can see इसने क्या किया, इसका जो एरिया है उसे छोटा कर दिया। अगर मैं यहाँ पे इसे 15 करता हूँ सो इसका एरिया यहाँ पे बढ़ गया। Got it. So focal length का यहाँ पे ये काम होता है। आई होप करता हूँ आपको इतना समझ में आ गया होगा। आप लोग यहाँ पे focal length को मैनुअली भी चेंज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे इसका जूम चेंज करता हूँ ठीक है, सो सेम है ये। The next option is angle of view. इसका मतलब आई होप करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। इसका मतलब क्या होता है, जैसा कि मैंने बताया focal length अगर कम होगी सो इसका जो एरिया होगा ये बढ़ जाएगा। This area is called angle of view. अगर मैं यहाँ पे focal length को इंक्रीज़ करता हूँ तो इसका एंगल ऑफ व्यू मतलब ये कम एरिया कैप्चर कर रहा है, ठीक है। एंड यहाँ से आपको मिलता है डेप्थ ऑफ फील्ड। अभी हम लोग यहाँ पे इसकी बात करेंगे, ये बेसिकली ब्लर के लिए होता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है देखने को फिल्म साइज। इसका मतलब होता है I think aspect ratio means dimension. जब भी आप कैमरे को यूज़ कर रहे हैं सो वो किस डायमेंशन में वीडियो को या फुटेज को रिकॉर्ड कर रहा है। सो इसका मैंने कभी वैसे इतना यूज़ किया नहीं है, बट I think इसका मतलब एस्पेक्ट रेशियो से ही है। गॉट it. मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ लेट सपोज 28, और यहाँ पे अभी ये वाले ऑप्शंस को हम लोग समझेंगे। और यहाँ पे आपको मिलता है लाइक यूनिट, आप लोग इसे चेंज कर सकते हो इसका यूनिट, ठीक है। और यहाँ से आप इसे कर सकते हो measure film in vertical, so यहाँ पे चेंज हो जाएगा इसका फिल्म साइज़, हॉरिजॉन्टल जो भी आपको इसे रखना है, ठीक है। सो आप इसे हॉरिजॉन्टल ही रखना, हिट ओके। अब देखो मैं यहाँ पे गया एक्टिव कैमरा वन के अंदर और मैंने इसको हल्का सा आगे की ओर शिफ्ट किया। अब हमने इस लेयर को यहाँ पे जब थ्री डी में कन्वर्ट किया था, इससे फ़ायदा क्या होगा, कस्टम व्यू वन के अंदर जाओ, आप लोग इस इमेज को कैमरा से दूर कर सकते हैं और इस वाली इमेज को हल्का सा दूर रख सकते हैं। मतलब आप इस इमेज को आगे पीछे रख के a kind of parallax effect create कर सकते हैं। मतलब ऐसा फील होगा कि ये इमेज कैमरे के पास है और ये इमेज कैमरे के दूर है, ठीक है। सो आप लोग कुछ इस टाइप से चीज़ों को मैनिपुलेट कर सकते हैं एंड जो कि हम करते भी हैं मैट पेंटिंग के अंदर। और मैं यहाँ पे इसे इस टाइप से रखता हूँ एंड then मैं यहाँ पे इस इमेज को स्केल कर रहा हूँ। गाइस आने वाली जो वीडियोस होने वाली फ्यूचर में, मैं उसमें कैमरे का और भी यूज़ करूँगा और मैंने प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी काफ़ी यूज़ किया है कैमरे का, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कैमरे के अंदर बाकी ऑप्शंस। सो यहाँ पे जाते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको मिलता है जूम ऑप्शन। सो यहाँ पे आपको मिलता है जूम ऑप्शन जो कि आपको मिलता था कैमरे के अंदर सेटिंग्स के अंदर, अभी हमने देखा था। Now next option is depth of field. इससे क्या होता है, आप लोग ब्लर ऑन कर सकते हैं, जो भी बैकग्राउंड में जो ब्लर आता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे ऑन करते हैं और यहाँ पे आपको मिलता है ऑप्शन फोकस डिस्टेंस। अब ये ऑप्शन कौन सा वाला है, ये वाला ऑप्शन देखो फोकस डिस्टेंस, इसको समझ लेते हैं एक बार। इसके लिए मैंने इसे यहाँ पे कर दिया टू व्यू, इसे मैंने यहाँ पे कर दिया डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अब देखो डबल क्लिक करेंगे। अब अगर मैं यहाँ पे इसका फोकस डिस्टेंस चेंज करता हूँ, नाउ से क्या होगा, और एक मिनट, इस इमेज को मैं हल्का सा और पीछे करने वाला हूँ, स्केल करते हैं इसको हल्का सा, ठीक है। और यहाँ से मैं इसका अपर्चर इंक्रीज़ कर रहा हूँ which is blur level. So we can see one thing कि बैकग्राउंड में तो ब्लर आ गया है लेकिन हमारा सब्जेक्ट फोकस में है। ये काम होता है फोकस डिस्टेंस का। आप लोग यहाँ पे इसे चेंज कर सकते हैं और जिस भी एरिया में आप लोग यहाँ पे इसको सेट करेंगे फोकस डिस्टेंस को, उस एरिया में ब्लर इफेक्ट नहीं आएगा, वो एरिया फोकस में रहेगा। और जिस एरिया में ये फोकस डिस्टेंस नहीं होगा उस एरिया में आपको ब्लर देखने को मिलेगा। या तो आप इसको यहाँ से चेंज कर लो, अदरवाइज इसके ऊपर करो डबल क्लिक एंड then यहाँ पे जाके इसे चेंज कर लो आप। गॉट इट, सेम मतलब है। डेप्थ ऑफ फील्ड आप यहाँ से भी ऑन कर सकते हैं, यहाँ से भी ऑन कर सकते हैं, बात एक ही है, कुछ इस टाइप से। देखो यहाँ पे क्लिक किया मैंने, सो यहाँ पे भी चेंज हो रहा है। गॉट इट। और यहाँ से भी आप लोग इसका अपर्चर चेंज कर सकते हो। अपर्चर यहाँ पे दो काम करता है, ब्लर इंक्रीज करता है और लाइट की इंटेंसिटी को कंट्रोल करता है, ठीक है। नाउ सी कुछ इस टाइप से, ठीक है। Now we have this F stop, we can see यहाँ पे ये क्या करता है, ये ब्लर को कंट्रोल करता है और लाइट को भी ये थोड़ा बहुत कंट्रोल करता है, ठीक है। ये दोनों आपस में एक तरीके से सेम ही वर्क करते हैं। And this is blur level. So आप लोग यहाँ पे इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। ओके प्रेस कर रहा हूँ। सो ये ऑप्शन जो है यहाँ पे ये सेम है ऑप्शंस। यहाँ पे आपको मिलता है आयरिस शेप। सो यहाँ पे जो भी ये लेंसेज के जो भी ये फीचर्स होते हैं आप लोग यहाँ पे इसे चेंज कर सकते हैं, किस फॉर्म में आपको ये रखना है। आपको बहुत माइनर यहाँ पे चेंजेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो ये सारे फीचर्स आपको लेंस के रिगार्डिंग होते हैं। सो आप लोग यहाँ पे इसे अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। एंड लास्ट में आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिलते हैं हाईलाइट गेन के। सो आप लोग यहाँ पे इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सही बताऊँ तो मैंने नीचे वाले ऑप्शंस को कभी इतना यूज़ किया नहीं है क्योंकि कभी इतनी ज़रूरत पड़ी नहीं है, बट आप फिर भी आप इन सारे ऑप्शंस को आप लोग यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पे एक ही बेसिक था कैमरे के रिगार्डिंग। अब हम लोग बात करने वाले हैं किसी भी कैमरे को एनिमेट कैसे करते हैं। सो इस कॉम्पोजिशन के अंदर हमारे पास एक कैमरा है, एक नल है और वी कैन से कि अभी यहाँ पे ये मूव कर रहा है। सो, अभी हम लोग क्या करेंगे, पहले हम यहाँ पे इसे करते हैं delete and then right click new camera hit okay, ठीक है। और इसके बाद डबल ए प्रेस करते हैं। अभी यहाँ पे इसका डेप्थ ऑफ फील्ड ऑन है, ऑफ हो जाएगा। बाय द वे आप लोग इसकी properties को डबल ए से भी एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करो, न्यू नल ऑब्जेक्ट, बिकॉज हम लोग यहाँ पे इस कैमरे को नल से कंट्रोल करने वाले हैं। वन इंपॉर्टेंट थिंग, आप लोग कैमरे के ऊपर की फ्रेम्स ऐड कर सकते हैं इसकी properties के ऊपर, इसकी पोजीशन के ऊपर, बट I will suggest you आप कैमरे को हमेशा एक नल के थ्रू कंट्रोल करो, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ है, जैसे मान लो कि आप यहाँ पे जाओ कस्टम व्यू वन के ऊपर और आपने लेट सपोज कैमरे को यहाँ पे एंड लेट सपोज आपने कैमरे को यहाँ पे मूव कर दिया, ठीक है। इफ़ यू वांट कि आपको इस कैमरे मोड को रीसेट करना है, यहाँ पे क्लिक करो and then reset custom view one. So ये क्या करेगा, ये कैमरे को रीसेट कर देगा, या फिर आप एक्टिव कैमरा पर जाओ and then reset camera one, ठीक है, कुछ इस टाइप से। एक और ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है which is create camera from three D view. आप किसी भी व्यू के ऊपर जाओ, लेट सपोज मैं टॉप में गया, मैंने यहाँ पे किया click create camera from three D view. So ये उस एक्सिस से, उस व्यू से एक कैमरा क्रिएट कर देगा। हालांकि इसका इतना काम पड़ता नहीं है। सो मैं वापस से यहाँ पे गया। अब देखो मुझे इस कैमरे को आगे एनिमेट करना है। सो मैं क्या करूँगा, इस कैमरे को पहले करूँगा पेरेंट इस नल के साथ और इस नल को यहाँ पे करूँगा थ्री डी में कन्वर्ट। अब मैंने प्रेस किया पी एज अ पोजीशन, एक की लगा दी, कुछ फ्रेम आगे गया और इसका मैंने यहाँ पे कर दिया जेड एक्सिस कुछ इस टाइप से, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ थर्ड या half. So we can see यहाँ पे कुछ इस टाइप से ये एनिमेट होते हुए हमें दिखेगा। आप लोग यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं, यहाँ पे ऑन कर सकते हैं डेप्थ ऑफ फील्ड, ठीक है, और यहाँ पे इसका फोकस शिफ्ट कर सकते हैं। अब आपको फोकस चेंज करने के लिए क्या करना है, सिंपली एक बार आप यहाँ पे जाओ और देखो कि आपका फोकस कहाँ पे जा रहा है। तो इसे मैं अभी यहाँ पे करता हूँ टू व्यू और इसे करते हैं हम लोग active custom view one and then focus distance. Now see, अब हमारा यहाँ पे कैरेक्टर फोकस में आ चुका है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसे और चेंज करता हूँ। Now see, background blur है बट ये सब्जेक्ट हमारा जो भी कैरेक्टर है कार्टून वाला, ये फोकस में आ चुका है। और आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर की भी लगा सकते हैं, बट अभी मैं यहाँ पे की फ्रेम ऐड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। और वन व्यू इसे कर दो आप वापस से active view. Now we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से ये एनिमेट होते हुए देखने को मिलेगा। वन मोर थिंग, अब आप क्या करो, अगर आपको थोड़ा सा कैमरे को थोड़ा शेक करना है, सो पी प्रेस करो और यहाँ पे इस स्टॉप वॉच के ऊपर ऑल्ट के साथ लेफ्ट माउस बटन क्लिक करो एंड then use करो ये वाला expression wiggle. So if you guys don't know कि ये विगल एक्सप्रेशन कैसे काम करता है, सो इसके रिगार्डिंग मैंने एक आर्टिकल लिख रखा है, आप लोग मेरी वेबसाइट के ऊपर जाके चेक कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। गॉट इट। और सेलेक्ट करो यहाँ पे सारे की फ्रेम्स को, राइट क्लिक करो, की फ्रेम असिस्टेंट, ईजी ईज। अगर आपको नहीं पता ये की फ्रेम्स कैसे यूज़ करते हैं, ग्राफ कैसे यूज़ करते हैं, सो आप लोग मेरी सीरीज़ के प्रीवियस चैप्टर्स देख सकते हैं, उन सभी का आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और आप कैमरे को हल्का सा you know animate कर सकते हैं कुछ इस टाइप से।
सो, आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से you know ये सीन देखने को मिलेगा। अब इस सीन के अंदर आप लोग एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ कस्टम व्यू वन के ऊपर, सो मैंने इस सीन को क्या किया है थ्री डी में कन्वर्ट करने के बाद, और मैंने क्या किया है इन इमेजेस को सीक्वेंस में रखा है। इट मीन्स अगर मैं यहाँ पे इसे करता हूँ, सो यहाँ पे जो बैकग्राउंड है वो लास्ट में है, एंड देन ग्रास है, एंड देन ट्री है, एंड देन ये कैरेक्टर है। सो दैट्स वाई हमें यहाँ पे एक पैरेलैक्स का यहाँ पे इफेक्ट देखने को मिल रहा है। गॉट इट। सो इसे मैं वन व्यू कर लेता हूँ। एंड गाइज आपको यहाँ पे और भी ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिलते हैं, लाइक आप अगर व्यू में जाओगे सो ये सारे ऑप्शंस आपको, ये वाले ऑप्शंस आपको यहाँ भी मिल जाते हैं। सो, अगर आपको यहाँ से कुछ प्रॉब्लम होती है यूज़ करने में, so you can also use it from here. So guys आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। आई होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पर। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।